नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 5 Pro या फिर किसी भी Redmi के फ़ोन पर आप Keyboard Theme Setting कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यदि आप कीबोर्ड के थीम सेटिंग करना चाहते हैं आपके Redmi के फ़ोन पे तो आप कैसे कर सकते हैं, और यहाँ पे दोस्तों कीबोर्ड थीम के रिगार्डिंग पे आपको क्या-क्या सेटिंग करने को मिलेगा और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या-क्या फीचर दिया गया है कीबोर्ड थीम के रिगार्डिंग पे, आज मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट सेटिंग करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यदि आप कीबोर्ड में फ़ोटो लगाना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, मैं आपको वो भी शो करने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, इस वीडियो पे आप सिर्फ वीडियो को जो है शुरू से लेके अंत तक आपको देख लेना है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पता लग जाएगा आपको कीबोर्ड के रिगार्डिंग पे क्या-क्या सेटिंग करने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को दबा दीजिएगा, और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पे लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आइए हम वीडियो को बिना देर किए शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आइए हम कीबोर्ड को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो कीबोर्ड ओपन करने के लिए दोस्तों आपको जाना है किसी भी मैसेजिंग पे और यहाँ से दोस्तों कीबोर्ड को निकाल लेना है। तो उसके बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पे क्लिक कीजिए, ठीक है। आपका जो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन शो कर रहे हैं आप यहाँ पे टेप्स को फॉलो करके क्लिक कीजिए, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा मोर पे। तो यहाँ पे जाते ही दोस्तों आप सबसे नीचे देख सकते हैं आपका थीम का ऑप्शन, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से थीम्स को सेलेक्ट करके आपने कीबोर्ड में सेट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों जो कि मैंने आपको बताया था कि आप कीबोर्ड में फ़ोटो भी लगा सकते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। आपको जो यहाँ पे प्लस साइन दिख रहा है पेंसिल के साथ, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से फ़ोटोज़ चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली जो है फ़ोटो को चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली किसी भी एक पिक्चर्स को ले लेना है, पिक्चर्स यहाँ पे दोस्तों सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने पिक्चर को जो है सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आप इसको यहाँ पे सेट कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक कीजिएगा। नेक्स्ट में क्लिक करते ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कीबोर्ड में फ़ोटो लग चुका है। तो यही बहुत सेटिंग दोस्तों आपको कीबोर्ड थीम के रिगार्डिंग पे करने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ में दोस्तों आप जो भी थीम्स चाहते हैं आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप यहाँ से कीबोर्ड के थीम्स को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों बहुत थीम्स आपको नीचे मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे दोस्तों कीबोर्ड थीम्स को लगाना चाहते हैं तो आप इसी प्रोसेस को फॉलो कर लीजिए, आपको यहाँ पे कीबोर्ड्स का थीम्स मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.